आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार, स्वादिष्ट, यूनिक स्टाइल में gujiya, जिसे हम बनाएंगे बिना खोया, mawa,सूजी, सेवई और बिना मिल्क पाउडर के। ये रेसिपी टेस्टी तो होगा ही, पर काफ़ी हेल्दी भी होगा। फुल रेसिपी देखने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। हेलो दोस्तों, नमस्कार, नमस्ते। सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। चलते चलते चलिए बनाते हैं ये मज़ेदार रेसिपी। gujiya बनाने के लिए हमें चाहिए होगा एक बड़ी कटोरी तिल। इसे मैंने चलनी से चाल लिया है। अब हम इसे पैन में डाल के बिना ऑयल के भून लेंगे। तिल को लो फ्लेम पे भूनें। थोड़ी देर भुनने के बाद आप देखेंगे कि इसका कलर चेंज हो जाएगा, यानी कि ये लाल हो जाएंगे, यानी कि तिल भुन चुके हैं। अब हम इसे एक बाउल में निकाल देंगे ठंडा होने के लिए। तिल जब थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसे हम ग्राइंडर जार में डाल के बारीक पीस लेंगे। ये लीजिए, तिल को हमने बढ़िया सा पीस लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी कटोरी नारियल का बूरा, थोड़ी सी किशमिश और एक छोटी कटोरी पीसी हुई चीनी। जितना आप तिल लें उसका हाफ शुगर पाउडर ले लें। ये मैंने लिए हैं ड्राई फ्रूट्स, जिसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के इसमें ऐड कर देंगे। आप अपने फेवरेट ड्राई फ्रूट इसमें मिला सकते हो। मिलाए हुए मिक्सर को हम साइड में रख देंगे। अब एक थाली लेंगे, उसमें डालेंगे एक बड़ी कटोरी मैदा। सबसे पहले इसे हम बढ़िया सा चाल लेंगे। अब हम मैदे में एक छोटी कटोरी के करीब ऑयल ऐड कर देंगे। मोयन डालने से ही gujiya क्रिस्पी, मुलायम और खस्ता बनेगा। मोयन को हम बढ़िया सा आटे में मिक्स कर देंगे और हाथों से लड्डू बनाएंगे। जब ये बढ़िया सा लड्डू बन जाए तो यानी कि मोयन बिल्कुल सही है मैदे में। अब हम थोड़ा सा गुनगुना पानी डालते जाएंगे और आटे को बढ़िया सा गूंथ लेंगे। इस बात का ध्यान रखें कि आटा ज़्यादा गीला ना हो और ना ही टाइट हो, और हमें आटे को बहुत ज़्यादा मसलना भी नहीं है। अब हम गूंथे हुए आटे को दो भागों में बांट देंगे और इसमें छोटी-छोटी लोई काट लेंगे। सारी लोई काटने के बाद इसका हम गोलाकार चपटा शेप दे देंगे। लोइयों को हाथों से फैलाते हुए इसे चौके पे बेल लेना है। इस बात का ध्यान रखें कि इसे ज़्यादा पतला ना बेलें, हमें इसे रोटी की तरह बिल्कुल भी नहीं बेलना है, मोटा ही बेलें। जब हम इसे रोटी की तरह बेल लेंगे तो हम लेंगे gujiya कटर। ये मैंने लिया है gujiya कटर। इसके ऊपर हमें रख देना है रोटी और इसके चारों किनारों पे हम थोड़ा-थोड़ा पानी लगा देंगे और इसके बीचों बीच हम स्टफिंग भर के इसे बंद कर देंगे।
कटर बंद करने के बाद जो एक्स्ट्रा रोटी है इसे हम कटर में से निकाल लेंगे। पानी लगाने की वजह से ये खुलेंगे नहीं, एक दूसरे से बढ़िया सा चिपक जाएंगे।
बड़े ही आराम से हम gujiya को कटर में से बाहर निकाल लेंगे इस तरीके से।
ठीक इसी तरीके से हम सारी gujiya बना के तैयार कर लेंगे। अब हम गैस पे चढ़ाएंगे कढ़ाई और उसमें फ्राई करने के लिए ऑयल डालेंगे। ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो एक एक करके हम gujiya कढ़ाई में डाल देंगे, जितना कढ़ाई में आ जाए। इस बीच में gujiya को पलटते रहेंगे और जब ये बढ़िया सा लाल हो जाएंगे तो इसे हम कढ़ाई में से बाहर निकाल लेंगे।
इस बात का ध्यान रखें कि gujiya फ्राई करते समय गैस का फ्लेम लो रखें, हाई फ्लेम पे gujiya ना फ्राई करें, नहीं तो ये बाहर से लाल हो जाएंगे और अंदर से सिकेंगे नहीं।
देखिए कितने क्रिस्पी और मज़ेदार gujiya बनके तैयार हो गए। तिल की gujiya भी खोए की gujiya की तरह काफ़ी स्वादिष्ट बनते हैं और ये काफ़ी हेल्दी भी होते हैं। सो फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।